Hello भाई नमस्ते। ये जो गाड़ी आप देख रहे हो सामने, ये है Dzire का vxi model 2022 वाला। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस गाड़ी के डोर के कुछ सेटिंग के बारे में। तो जे अब ये गाड़ी के साथ जो गाड़ी के साथ जो डोर की सेटिंग आती है, कुछ डिफ़ॉल्ट सेटिंग वो इस प्रकार होती है कि गाड़ी जैसे अभी लॉक है तो मैंने एक बार अनलॉक किया है तो ये सिर्फ ड्राइवर साइड वाला डोर ओपन हो जाएगा, लेकिन बाकी के डोर लॉक ही रहेंगे, बाकी के कोई भी डोर ओपन नहीं होंगे। तो इस सेटिंग को हम चेंज भी कर सकते हैं। और अगर और अगर हम चाहते हैं कि हम सिर्फ एक ही बार में बटन दबाने पर चारों के चारों डोर अनलॉक हो जाए, तो इसके लिए हमको एक सेटिंग करना पड़ता है जो कि हम गाड़ी के अंदर बैठ के इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर से कर सकते हैं। तो यही सेटिंग मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं अपना डोर अनलॉक करके अपन गाड़ी में चले जाते हैं। देखिए ये गाड़ी की स्विच लगाना है। ये गाड़ी की स्विच लगाने के बाद ये इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर चालू हो गया। देखिए आप हमारे इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर में ये राइट साइड में एक स्विच दिखती है, ये स्टिक टाइप की, ये एक स्टिक है और उधर लेफ्ट में एक स्टिक है। तो ये जो राइट वाली स्टिक है इसको हमको कुछ देर तक के प्रेस करके रखना है। देखिए इस प्रकार से। अभी हमने इसको प्रेस किया तो यहाँ पे हमें ऑप्शन आ गया ये क्लॉक का। तो ये जो स्टिक है, ये डंडी, इसको हमें ऐसी राइट साइड में ऐसी घुमाना है, ये ऐसे देखिए इस टाइप से। तो मैंने घुमाया तो यहाँ पर सेटिंग आएंगी डोर की, तो और भी घुमाएंगा तो देखो लाइट की सेटिंग आ गई, ये सिक्योरिटी, ये डिफ़ॉल्ट, ये एंड। एंड मतलब ये सेटिंग को हमको बैक जाने के लिए, इस मेनू से बाहर जाने के लिए हमको एंड दबाएंगे तो बाहर चले जाएंगे। तो अभी हमको डोर की सेटिंग करना है, इसलिए मैं जा रहा हूँ ये डोर वाले पे। देखिए ये डोर पे जाऊँगा तो इसमें एंटर करने के लिए इस स्टिक को मेरे को ऐसे अंदर डीप में दबाना पड़ेगा, ये इस टाइप से। अब गया ये डी वन, तो हमको चारों डोर एक साथ ओपन होने चाहिए, इसलिए हमको ये डी वन की सेटिंग में जाना है और इस सेटिंग को हमको एंटर करना है। तो इसको मैं स्टिक को अंदर दबा दूंगा। अब देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आया है D one S L one, और ऐसे ट्विस्ट करूँगा तो D one S L two का ऑप्शन आया है। और एक बार करता हूँ तो ये आ गया बैक। बैक मतलब इस मेनू से बाहर जाने के लिए। तो देखिए D one S L one और D one S L two, ये दो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर है। तो ये D one S L two के ऊपर ये एस ई एल लिखा हुआ है, मतलब ये ऑप्शन जो है D one S L one का ऑप्शन अभी सिलेक्टेड है, इसलिए वो वहाँ पर एस एल दिखा रहा है। तो हमको क्या करना है, D one S L one पर जाना है। देखिए अभी जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो D one S L two पर है, तो हमें क्या करना है, D one S L one पे इसको एंटर दबाकर इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो देखिए हाँ देखिए सक्सेस दिखा दिया, मतलब अब जो ऑप्शन हो गया है D one S L one हो गया। हम एक बार चेक कर लेते हैं इसी डी वन ऑप्शन में जाके। देखिए, हाँ देखिए जब भी क्या आ रहा था, ये D one S L two के ऊपर सिलेक्टेड का ऑप्शन आ रहा था और अभी ये D one S L one के ऊपर सिलेक्टेड का ऑप्शन आ गया, मतलब हमारी सेटिंग चेंज हो चुकी है। अब हम इसको ट्विस्ट करके ये जो बैक है बैक पर चले गए। अब इस मेनू से बाहर जाएंगे, फिर से हम चेकिंग D one, D two, D three, D four, D five और ये बैक, तो बैक दबा दिया। अब डोर ये घुमा देंगे इसको और ये एंड कर देंगे, ठीक है। अब ये हो गया हमारी सेटिंग कंप्लीट। अब देखते हैं कि हमारी सेटिंग काम करती या नहीं करती। इसके लिए हमको गाड़ी से बाहर जाना पड़ेगा। तो दोस्तों अभी हम आ गए हैं अपने गाड़ी के बाहर। तो देखिए मैं गाड़ी को एक बार लॉक कर देता हूँ, ठीक है। ये लॉक हो गई है, अच्छे से देख लीजिए, लॉक है गाड़ी, ये भी लॉक है डोर, ये भी लॉक है, मतलब चारों के चारों डोर अभी लॉक है। तो अब मैं दबाऊंगा अनलॉक की बटन सिर्फ एक बार। पहले हमें दो बार दबाने पड़ती थी तब जाके चारों के चारों डोर अनलॉक होते थे। अभी मैंने दबाऊंगा सिर्फ एक बार, देखिए ये हो गई, एक बटन दबा दिया मैंने बस। अब देखिए ये डोर हुआ अनलॉक, ठीक है। अब साथ के साथ ये भी डोर हो गया अनलॉक। ऐसे चारों डोर मैं आपको चेक करके बताता हूँ। ये भी हो गया और ये भी हो गया। देखिए मतलब अभी हमारी जो सेटिंग है ये काम कर रही है। तो अब किसी के लिए ये चीज़, ये जो सेटिंग है, ये सेटिंग काम की हो सकती है। किसी के लिए जो पहले से सेटिंग आती है कि एक बार अनलॉक दबाना है तो एक ही दरवाज़ा ओपन हो जाए, ये सेटिंग किसी के काम की चीज़ है। तो ये सबके प्रायोरिटीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, सबकी अपने अपने ज़रूरतों के ज़रूरतों के हिसाब से सब लोग कोई अपनी सेटिंग कर सकते हैं। अब जो मैं अपनी बताता हूँ कि मैं ज़्यादातर इस गाड़ी में अकेले ट्रैवल करता हूँ, तो मुझे जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग आती है गाड़ी के साथ कि एक बार दबाने से सिर्फ ड्राइवर साइड वाला डोर अनलॉक होगा, ये सेटिंग मुझे सही लगती है। मेरी पर्सनल प्रेफरेंस से बता रहा हूँ, सबकी अपनी अपनी चॉइस हो सकती है, लेकिन मेरे मुझे ये वो सेटिंग ज़्यादा काम की लगती है और अच्छी लगती है। तो दोस्तों अगर आप, यही थी इस वीडियो में, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक कर सकते हैं इसे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। Thank you.